हलो डिवान सोल्स चली चिक कर लेते हैं इस निव मून में आपको क्या मैनिफिस्ट करना है सबसे पहले पाउर, ऑथरिटी, हार पोजिशन, फानिशियल लाइफ में ग्रोध, जॉब, प्रोमोशन यह सब कुछ आपको सबसे पहले अट्राइट करनी है सबसे पहले आपके लाइफ में यही कुछ मैनिफिस्ट करना है, हो सकता है, यह मैनिफिस्ट करने से आपके लाइफ में other जो areas है उसमें changes आ जाएगी आप currently जिस stage पर हो अपनी financial life को लेकर अपनी career wise उस से थोड़ा और growth के लिए आपको मैनिफिस्ट करना है आपको आपको lead करना है दूसरों को, आपको dominant करना है, यहाँ पर हो सकता है, आपको दूसरों को सिखानी है तो इसके लिए आपको higher position get करनी पड़ेगी, तो उसको manifest करें सबसे पहले अपनी life में powerful changes को, अपनी power को आपको manifest करना चाहिए तो कुछ लोग अपनी life में tower moment face करें है, तो इससे आप निकल जापके life में peace आए, अपके life में balance आए, इसको आप manifest करो New beginning और ज़रूर से अपनी love life में, अपनी career wise, अपनी financial life में, इन सारे areas में आपको new beginning के लिए manifest करनी चाहिए अपनी life में stability के लिए आपको manifest करने चाहिए, success के लिए आपको manifest करनी चाहिए इस बार की new moon में अगर आप लोग इससे जुरी हुई कोई भी manifest करोगे, तो बहुत ज़र्द आपको fruitful result मिलने वाली है ओके